Hey guys, welcome back to another video. मैं अपने एक वीडियो में बताया था कि मैं कौन सा ऐप यूज़ करता हूं अपने आर्टवर्क्स के लिए, और उस वीडियो के बाद आप में से काफ़ी लोगों ने कहा कि इस ऐप पे एक Tutorial video चाहिए। तो ये रहा फर्स्ट Tutorial video. इस वीडियो में ऐप का सिंपल इंटरफेस को समझने का कोशिश करेंगे और टूल्स कैसे क्या काम करता है वो देखेंगे।
मैं जो ऐप यूज़ करता हूँ उस ऐप का नाम है medibang paint.
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऐप को ओपन करने के बाद सिंपल यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऊपर में 3 लेआउट है। हम लोग को न्यू कैनवस पे जाना है। न्यू कैनवस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कैनवस साइज आ रहा है, जहाँ पे हम लोग एडिट पे क्लिक करके कैनवस साइज को हम लोग चेंज कर सकते हैं। आप लोग को जो भी कैनवस साइज रखना है। उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यही है हम लोगों का मेन पेज जहाँ पे हम लोग ड्रॉ करेंगे। इस ऐप पे हम लोगों को बहुत अलग अलग तरह का टूल्स मिल जाएगा। सभी टूल्स को हम लोग किसी और वीडियो में अच्छे से एक एक करके समझेंगे। फ़िलहाल मैं कुछ टूल्स को बता देता हूँ। टॉप पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक पेंसिल का आइकन बना हुआ है जो कि ब्रश के लिए है। ये इसका बाय डिफ़ॉल्ट ये पहले से सेलेक्टेड रहता है। यहाँ पे कुछ इस तरीके का ये ड्रॉ होगा। अगर हम लोग को ब्रश चेंज करना है तो इस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से देख सकते हैं पहले से कुछ ब्रशेस अवेलेबल्स हैं। यहाँ पे हम लोग अलग अलग ब्रश यूज़ कर सकते हैं और ब्रश का साइज़ हम लोग यहाँ से चेंज कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और कलर, ब्रश का कलर हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई और ब्रश हम लोग यूज़ करके देखते हैं। देख सकते हैं अलग अलग ब्रश अलग अलग तरीके से यूज़ होगा। तो हम लोग अलग अलग ड्राइंग में जो भी रिक्वायरमेंट होगा उस हिसाब से हम लोग ब्रश को सेलेक्ट करके यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो टॉप पे सेकंड ऑप्शन है इरेजर का, उससे सिंपली इरेज हो जाएगा। अगर हम लोगों को इस लेयर का सारा ड्राइंग हटाना है एक ही बार में, तो यहाँ पे देख सकते हैं क्लियर लेयर करके लिखा हुआ है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सारा ड्राइंग एक ही बार में इरेज हो जाएगा। बाकी का टूल्स हम लोग कुछ ड्रॉ करके देखते हैं। तो अभी हम लोग ड्रॉ करेंगे एक फ्लाइंग बॉल। तो चलिए देखते हैं कैसे ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे जो लेयर सेलेक्टेड है उसी लेयर पे हम लोग एक सर्कल बनाते हैं। सर्कल बनाने के लिए हम लोग इस वाले पे क्लिक करके सिंपली यहाँ पे कलर चूज़ कर लेंगे, जैसा जो भी कलर का हम लोग को बॉल बनाना है। सॉरी, यहाँ पे देख सकते हैं साइज कौन सा साइज का बनाना है वो यहाँ पे है। तो हम लोग सर्कल बनाएंगे, तो इस वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे एक सर्कल बना लिए। सर्कल बनाने के बाद हम लोग एक और लेयर क्रिएट करेंगे। यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके कलर लेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक और लेयर क्रिएट हो जाएगा। उस वाले लेयर को हम लोग क्लिपिंग कर देंगे ताकि जो भी ड्रॉ करेंगे वो फर्स्ट लेयर के ऊपर ही ड्रॉ होगा, उसके अलावा ड्रॉ नहीं होगा। अब यहाँ पे हम लोग अपना ब्रश चेंज करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ब्रश सेलेक्ट करने वाले हैं एयर ब्रश, जो कि आप लोग को पहले से अवेलेबल मिल जाएगा। इसमें एयर ब्रश सेलेक्ट करने के बाद हम लोग इसके ऊपर साइड, बॉल के ऊपर साइड को पहले पेंसिल आइकन पे आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ से हम लोग इसके कैपेसिटी को कम कर देंगे। अब हम लोग इस तरीके से ड्रॉ कर दे रहे हैं। अब हम लोग इस बॉल के निचले साइड में ब्लैक कलर से इसी तरह से ड्रॉ करेंगे। ये एक सिंपल बॉल बन गया। अब हम लोग इस वाले लेयर को ब्लर कर देते हैं ताकि वो मिक्स हो जाए अच्छे से। हम लोग इसको ब्लर कर दिए। अब हम लोग एक और लेयर क्रिएट करेंगे जो कि क्लिपिंग नहीं होगा, ये क्लिपिंग से इसको हटा देंगे, ठीक है। अब हम लोग बॉल के नीचे एयर ब्रश में हम लोग फिर से क्लिक करेंगे। उसके बाद हम लोग ब्लैक कलर सेलेक्ट करके बॉल के नीचे शैडो बनाएंगे ताकि बॉल हवा में लगे उड़ता हुआ। जितना नीचे हम लोग शैडो ड्रॉ करेंगे बॉल उतना ही हवा में लगेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। ये Tutorial video का फर्स्ट पार्ट था। आगे मैं और भी ट्यूटोरियल वीडियोस अपलोड करूंगा अलग अलग तरह का digital art पे। तो अगर आप लोग को digital art पे इंटरेस्ट है तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें, बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर दे ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आगे दोस्तों के साथ SHARE कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।